21 निजी अस्पतालों को नोटिस जारी, दस दिन में जमा करनी होगी फायर एनोसी करेंट लगने से आउट्सोर्स कर्मी की मौद, ग्राम गुटेरा में हुआ हाथसा आदे घंटे के बारिश में डूबा चिंद बाड़ा, कई घरों में पानी भरा रक्षा बंदन को लेकर सजा बाजार, राक्षियों पर मेंगाई की मार और कलेक्टर ने ली शिक्षा विभाग की पैठक, अधिकारियों को दिये आवश्यक दिशा निर्देश नमस्कार चिंद बाड़ा लाइव में आपका स्वागत और मैं हूँ आपके साथ एकता, आईए बढ़ते हैं खबरु क्यों जबलपूर में हुए आगजनी की हादसे के बाद अब चिंदवाड़ा जिला प्रशासन भी चौकरना हो गया है गुरुवार को जिला प्रशासन के निर्देश पर CMHO, डॉक्टर जीसी चौरसिया के द्वारा पर्मनेंट फायर अनूसी प्रस्तुत करने इसंबंदित चेतावनी पत्र चिंदवाड़ा जिले की 21 नामी गिरामी निजी अस्पतालों को दिये गए हैं CMHO के नोटिस के बाद निजी अस्पतालों में हड़कंप मच गया है इन अस्पतालों को दस दिनों का आखरी अल्टिमेटम विभाग द्वारा दिया गया है यदि निजी अस्पतालों के रजिस्ट्रेशन को निरस्ट करने की कारवाई की जाएगी ग्राम गुटेरा निवासी 30 वर्षी युवक के विद्यूत पोल में काम करते समय करेंट लगने से मौत हो गई जिसके बाद पूरे विभाग में हड़कंप मच गया प्रात जानकारी के नुसार गोगरी सबस्टेशन अंतरगत रिचेर फीडर में आने वाले गुटेरा ग्राम में संतोष ताराम उम्रतीस वर्ष जो की आउट्सोर्स कर्मचारी था विद्यूत पूल में लाइन मैं नारायन सूरिवंश्टी से परमिट लेने के दौरान वो विद्यूत पूल में चड़कर काम कर रहा था जिसके बाद अचानक करेंट लग गया और उसकी मौ के इस्थल पर ही मौत हो गई शहर में गुरुवार को तीन दिन बाद जहमा जहम बारिश होई लगभग आदे घंटे की बारिश में ही कई जगा नदी और नाले उफान पर आ गए प्रदर्शनी कॉलोनी से अनंद नगर को जोड़ने वाला पुल पूरी तरह से पानी में डूब गया जबकि कई लोगों के घरों में पानी समा गया रक्षा बंदन त्योहार के कुछी दिन शेश रह गए हैं भाई बहन के अटूट प्रेम और स्नेके पर रक्षा बंदन में कलाई पर राखी बांधने का विशेश महत्व होता है शेहर में विविद रक्षा बंदन की राख्यों का बाजार सच कर तयार हो गया है शेहर के राखी विक्रेता उन्हें बताया की वर्तमान में 3 रुपे से लेकर 500 रुपे तक की राखी बाजार में उपलब्ध है कोरोना काल के बाद कच्चे मटेरियल के दाम बढ़ने से राखी के भी दामों में बढ़ोतरी हुई है कुछ आइटम पर GST लगने के कारण दामों में और ज़्यादा इजाफा हुआ है इस बार राखी के दाम 15 से 25 प्रतिशत तक बढ़ गए है बतादे की राखी को लेकर इस्थानी जेल बगीचे के पास इतवारी बाजार बुदवारी बाजार, शनिच्रा बाजार, परासिया रोड में राखियों की दुकान सचकर तयार है यहां पर विवित किस्म की राखियां विक रही है कलेक्टर सौरब कुमार सुमन की अद्धक्षता में आज कलेक्टर कारयाले की सभाकक्ष में जिलाशिक्षा केंद्र, स्कूल सिक्षा और जनजाती कारे विभागों की समिक्षा बैठक संपन हुई बैठक में जिला शिक्षा अधिकारी अर्विंद चौरागडे सहायक आयुक्त जनजाती कार एनस भरकडे जिला परियोजना समानवेक जिला शिक्षा केंदर जेके एटपाचे सभी बीईयों एपीसी और अन्यधिकारी उपस्तित थे कलक्टर ने बैठक में निर्देश दिये कि जिले में शिक्षणिक गति विदियों को गति प्रदान करे और शालाओं में शिक्षकों और विद्यार्थियों के उपस्तिती सुनिश्चित करे इसके लिए M. शिक्षा मित्र पोर्टल के हाजरी एप में दर्ज उपस्तित के आधार पर शिक्षकों का वेतन आहारित करे और अनुपस्तित रहने वाले शिक्षकों के विरुद्ध कारिवाही करे अब वक्त हो चला है फिलाज चोटी से ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद IVF टेस्ट्यू बेवी अंडा ब्रोन एवं वी संग्रहन डोनर सर्विस नीसंतान दमपती आज ही संपर करें कुसम IVF फाने नर्सी हों एवं फ्रेक्चर होस्पिटल पोला ब्राउन के पास चिनवाडा Civil Services की तैयारी के लिए अब दिल्ली आइंद और जाने की जरूरत नहीं आपके अपने शाय चिनवाडा में निधीश्री अकैडमी में दिल्ली के अनुभवी शिक्षा कुद्वारा UPSC और MPPSC की तैयारी वो भी अंग्रेजी माध्यम में उचितम शिक्षा इस्तर, रेगुलर टेस्ट, फ्री डेस, फ्री डेमो क्लासेज, एडमिशन ओपन, निधीश्री अकैडमी, प्रॉफेसर कॉलोनी, नियर ट्रावल म्यूजियम चिनवाडा अधिक जानकारी के लिए संपर करें 7024903666 ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है, आई अब बढ़ते हैं खबरों की ओड़ इसलाम धर्म के संस्थापक हजरत पैगंबर मुहमत के नवासे हसन हुसैन की शहादत ही याद में महरम पर ताज़दारों ने ताजिये बनाए है शहर के मुसलिम बाहुल शेत्रों में करीब 30 सिस्थानों पर ये ताजिये बनाए गए है महरम पर मुसलिम समाज उनकी शहादत को याद करता है इस अफसर पर महरम जुनूस में ताजिये निकाले जाते है साथ दिरों तक चलने वाले महरम पर आज से बाबाओं की सवारिया भी उठेंगे इसके साथ ही मनत के शेर भी बनाए जाएंगे अंजुबन कमेटी ने महरम परवो पर वैवस्था को लेकर जिला प्रशासन को व्यापक प्रवंद बनाने ग्यापन दे दिया है महरम शुरू हो चुका है इसको लेकर मुस्लिम बाहुल शेत्रों में दावते खिचडा शहीदी तकरीर सहित अन्य आयोजन किये जा रहे है महरम की साथ तारीक 6 अगस्त को शहर के विविद स्थानों से बाबाओ की सवारिया भी उठेंगी साद अगस्त को शहर की सबसे बड़ी बाबा नाले हैदर की सवारी भी उठेंगी जो शहर का सफर करेंगी बाबा नाले हैदर की सवारी में बड़ा जन समू साथ होता है इसके अलावा शेहर में करीव 30 स्थानों से सवारिया उठती है जबकि महरम का जुलूस 9 अगस्त को निकलेगा जो बड़ा इमाम बाड़ा से छोटा बाजार 84 महला रॉयल चौक होते हुए कर्बला मैदान पहुचेगा जुलूस में ताजिय सवारिया मननत के शेर सहिद हजारों की संक्या में लोग शामिल होंगे कलेक्टर सौरब कुमार सुमंद्वारा गुरुवार को कलेक्टरेट सभा कक्षिस से आयोजित वीडियो कॉंफरेंस के माध्यम से अधिकारियों की समिक्षा बैठक ली गई इस दोरान उन्होंने शासन के विबिन फ्लैक्शिप कारिक्रमों और अभियानों में प्रगती की विभागवार और विकास खंडवार विस्ति समिक्षा करते हुए आवश्यक दिशानिर देश दिये बैठक में मुख्य रूप से हर घर तिरंगाभियान की तैयारियों की अंतरगत, ध्वजवितरन, राशी संग्रहन और प्रचार प्रसार के लिए किये गए कारियों, अंकुर अभियान की जनपदवार और नगरी निकायवार प्रगती और अन्य विभागों को दिये गए ल कारिक्रम में गहुई समाज पंचैत की महिला समीती के द्वारा विवित प्रतियोगी ताय भी आयोजित की गई थी, नवीन कारिकारणी के द्वारा आने वाले समय में दीपावली मिलन समारो और होली मिलन समारो भी मनाया जाएगा सावन के मा में विभिन धार्मिक और सामाजिक संगठनों की महिलाओं के द्वारा हरियाली उत्सव मनाया जा रहा है इसी कम में बीते दिन महिला साहू समाज के तत्वाधान में साहू मंगल भवन में हरियाली उत्सव मनाया गया जिसमें शार्दा साहू के मार्ग दर्शन में साहू समाच की महिलाओं ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया जिला अध्यक्ष अंकिता साहू ने बताया कि हरी आली उतसफ के चलते सभी महिलाओं ने हरे रंग की साड़ी पहन कर विविन प्रतियोगिताओं में भाग लिया इस दोरान सावन के गीत गाते हुए जूले जूले गए। डांस प्रतियोगिता में मंजू साहू, ग्रेन क्वीन प्रतियोगिता में प्रिया साहू को शालिनी विवेक और रानु नवीन के द्वारा पुरस्कृत किया गया। प्रदान मंत्री अवास योजना है। उनको ग्राम में पट्टा नहीं दिया जा रहा है। और जिसे वो हिद्गराई है वो लाप से बंचित हो रहे है। तो हम प्रसासन से यह अपील करते हैं, यह मांग करते हैं सभी ग्राम बासी लोग कि उनको पट्टा दें, अभी हमारे इस लहां पर ग्राम जयत्पूर में आवासी भूमी अवांतित हुई हैं। उसमें ग्राउं के जो पटेल लोग हैं, जो पुराने माल गुजार लोग हैं। उनको अभी अतिकर्मन हैं तो जो अवासी जमीन जो हैं, उसमें अतिकर्मन होने के कारण वो लोग अपना रंगारी के समीब कानान नदी का पुल तूट जाने के कारण जन जीवन प्रभावित हो रहा है ग्राम लोधी खेडा व्यापारी संगठन के द्वारा शतिग्रस्त कानान पुलिया के निर्माड को लेकर बुधवार को एक देवसी बाजार बंद रखा गया जिने शेत्र की जनता का भी समर्थन मिला उस पे गाडर वगरे कुछ भी डालके कम से कम एक मोटर साइकल वहां से निकल जाए जिससे स्कूल के बच्चे स्कूल जा सके पुलिया तुट्टे के कारण व्यापाट ठप हो गया है इसकूल के बच्चे नदी पार करके नहीं आ सकते रोजगार के लिए जो कमपनियों में जाते है वो रोजगार में समय पे नहीं पहुच पा रहे हैं अता सरकार से और समस्त दलों से यहां यह गुजारिश कर रहे हैं व्यापारी संग के तरफ से कि अब हमारे साथ में खड़े रहे के पुलिया नहीं बनाने के लिए हमारे को स्ताखत प्रदान करें चौरे में तुलसी जैंती पर विशाल चल समारो निकाला गया जिसमें बड़ी संख्या में लोगों ने हिस्सा लिया उम्रेट में महाविद्याले खोलने की मांग और शात्रों को हो रहे परेशानियों की मांग को लेकर एनस्यू आई जिलाद्यक्षा जठाकुर के नेतरतों में बस स्टैंड में मुख्यमंतरी शिवरास सिंग का पुतला धहन किया गया और तहसील मुख्याले पहुचकर तहसीलदार को राज जिपाल के नाम कि अपन सौपा गया इस बिलिटिन में फिलाल इतना ही नमस्कार